Hello guys, welcome back. आज हम लोग देखेंगे चैप्टर 13 यानी कि सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स के पिछले साल के पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन 2014 में आया हुआ है। देखते हैं क्या कहता है ये क्वेश्चन हमसे। If the total surface area of solid hemisphere is 462 centimeter square, then find its volume. एक हमें सॉलिड हेमिस्फीयर दिया है जिसका टोटल सरफेस एरिया हमें 462 दिया है और हमें इसका वॉल्यूम फाइंड करना है। हमें पता है वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर का फॉर्मूला क्या होता है, two upon three into pi into R cube. और आर तो हमें दिया नहीं है, तो हम आर कहाँ से फाइंड करेंगे? हम आर फाइंड करेंगे टोटल सरफेस एरिया से जो हमें दिया गया है। तो हमें पता है total surface area of hemisphere क्या होगा, ये होगा curved surface area two pi R square plus जो ये ऊपर का डिस्क जैसा होगा वो, तो वो होगा पाई आर स्क्वायर क्योंकि सर्कल है। तो टोटल हो गया है थ्री पाई आर स्क्वायर जो कि है 462 के बराबर। तो 462 इक्वल्स टू 3 इंटू पाई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में क्या दी है, 22/7, तो हमें लेनी है 22/7 इंटू आर स्क्वायर। और अगर हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें आर स्क्वायर मिलेगा 49 और यहाँ से आर मिल जाएगा हमें प्लस और माइनस सेवन। अब रेडियस तो कभी नेगेटिव हो नहीं सकता, तो हम पॉजिटिव वैल्यू कंसीडर करेंगे और आर की वैल्यू रखेंगे हम प्लस सेवन सेंटीमीटर। अब हम वॉल्यूम, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, two upon three pi R cube. और सिंपली हम यहाँ पे अब सबकी वैल्यू पुट करेंगे तो हमें वॉल्यूम मिल जाएगा। अब पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस हमने अभी अभी फाइंड किया जो आया है सेवन। यहाँ पे सेवन से सेवन कटेगा और हमें मिलेगा seven hundred and eighteen point six centimetre cube. ये होगा हमारा volume, volume of solid hemisphere. Thank you.